Hello everyone, welcome to The Exam Cracker. Friends, आज के सेशन में हम करेंगे CTET December 2018 के क्वेश्चन सॉल्व, पेपर 2 को सॉल्व कर रहे हैं हम। तो शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। हमारा पहला क्वेश्चन है, सृजनात्मकता को डैश की अवधारणा से संबंधित माना जाता है। पहला ऑप्शन है रवादार बौद्धिकता, दूसरा है अभिसित सोच, तीसरा है विविध सोच और चौथा है द्रव बौद्धिकता। तो क्वेश्चन नंबर 1 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 विविध सोच। नेक्स्ट है, किसी भाषा के स्वीकृत ध्वनि संयोजकों को इसके नियमों के अंतर्गत बनाया जाता है। पहला ऑप्शन है व्याकरणिक, दूसरा है वाक्यात्मक, तीसरा है विभक्ति विषयक और चौथा है ध्वनि संबंधी। तो क्वेश्चन नंबर 2 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 ध्वनि संबंधी। नेक्स्ट है, जब सोचने की प्रक्रिया किसी भाषा द्वारा प्रभावित होती है तो ऐसी स्थिति को कहते हैं। पहला ऑप्शन है भाषा निर्धारित, दूसरा है संज्ञानात्मक पक्ष, तीसरा है सामाजिक भाषाएं उद्धृत और चौथा है संस्कृति प्रभावित। तो क्वेश्चन नंबर 3 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1 भाषा निर्धारित। नेक्स्ट है, अपने अनुभवों और लक्षणों के आधार पर उपकरणों में खराबी के कारण की परिकल्पना का परीक्षण कर रवि उपकरणों की मरम्मत करता है। वह उपयोग करता है। पहला ऑप्शन है कलन विधि का, दूसरा है मानसिक दृढ़ता का, तीसरा है अनुमानी वृद्धि का और चौथा है अंतर्दृष्टि का। तो क्वेश्चन नंबर 4 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 अनुमानी विधि का। नेक्स्ट है, दिव्या अक्सर निर्देशित कार्यों को छोटे-छोटे हिस्सों में विभाजित कर आसान बना लेती है। वह उपयोग करती है। पहला ऑप्शन है द्वितीयक विस्तारण विधि का, दूसरा है उपलक्ष्य विश्लेषण विधि का, तीसरा है क्रियात्मक जड़ता नियामक विधि का और चौथा है कम करने की विधि का। तो क्वेश्चन नंबर 5 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 उपलक्ष्य विश्लेषण विधि का। नेक्स्ट है, पुरुष और महिला की भूमिकाओं का निर्धारण समाज करता है। यह कथन बताता है कि पहला ऑप्शन है लैंगिकता एक अनुवांशिक प्रतिभा है, दूसरा है लैंगिकता एक अंतर्ज्ञानी अवतरण है, तीसरा है लैंगिकता एक सामाजिक अवतरण है और चौथा है लैंगिकता एक अंतर्निहित अवतरण है। तो क्वेश्चन नंबर 6 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 लैंगिकता एक सामाजिक अवतरण है। नेक्स्ट है, ग्रेडिंग, कोडिंग, अंकन और क्रेडिट संचय प्रणालियां डैश के कुछ उदाहरण हैं। पहला ऑप्शन है कक्षा में बच्चों की स्थिति की निरूपण विधि, दूसरा है आलेख पत्र, रिपोर्ट कार्ड में एकेडमिक प्रगति को दर्शाने, तीसरा है अधिगमकर्ताओं की उपलब्धि के आकलन की गणन विधि और चौथा है परीक्षा के उत्तर पत्रों के मूल्यांकन की प्रक्रिया। तो क्वेश्चन नंबर 7 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 अधिगमकर्ताओं की उपलब्धि के आकलन की गणन विधि। नेक्स्ट है, अधिगमकर्ताओं की उपलब्धि का आकलन शिक्षकों की सहायता करता है। पहला ऑप्शन है शिक्षण अधिगम विधियों की प्रभावशीलता का मूल्यांकन करने में, दूसरा है कक्षाओं में अधिगमकर्ताओं के क्षमता समूह बनाने में, तीसरा है शिक्षण के लिए गतिविधियों की सूची तैयार करने में और चौथा है अधिगमकर्ताओं के प्रदर्शन का रिकॉर्ड रखने में। तो क्वेश्चन नंबर एट का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, शिक्षण अधिगम विधियों की प्रभावशीलता का मूल्यांकन करने में। नेक्स्ट है, समावेशी शिक्षा डैश के सिद्धांत पर आधारित है। पहला ऑप्शन है समता एवं समान अवसर, दूसरा है सामाजिक अस्तित्व एवं वैश्वीकरण, तीसरा है विश्व बंधुता और चौथा है सामाजिक संतुलन। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, क्षमता एवं समान अवसर। नेक्स्ट है, दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम वर्ष डैश में लागू किया गया है। पहला ऑप्शन है उन्नीस सौ पंचानवे, दूसरा है उन्नीस सौ निन्यानवे, तीसरा है दो हज़ार सोलह और चौथा है उन्नीस सौ बिरानवे। तो क्वेश्चन नंबर टेन का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट है, व्यक्तिगत विविधताओं वाले बच्चों को पढ़ाने के लिए ऐसे विद्यालय होने चाहिए जहां शिक्षक, पहला ऑप्शन है विविध अधिगम आवश्यकताओं के अनुसार विभिन्न शिक्षण शिक्षक अधिगम प्रविधियों का प्रयोग करने में प्रशिक्षित हो। दूसरा ऑप्शन है विशिष्ट व्यक्तिगत विविधताओं वाले बच्चों को पढ़ाने के लिए प्रशिक्षित हो। तीसरा है बच्चों को समरूप अधिगमकर्ता बनाने में प्रशिक्षित हो। और चौथा है व्यक्तिगत विविधताओं के आधार पर वर्गीकृत की गई कक्षाओं के विभिन्न वर्गों में पढ़ा सके। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, विविध अधिगम आवश्यकताओं के अनुसार विभिन्न शिक्षण अधिगम प्रविधियों का प्रयोग करने में प्रशिक्षित हो। नेक्स्ट है, निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ दिव्यांग बच्चों की निःशुल्क शिक्षा के अधिकारों को सुनिश्चित करता है। पहला ऑप्शन है तीन वर्ष से अठारह वर्ष तक के लिए, दूसरा है छः से चौदह वर्ष तक के लिए, तीसरा है छः वर्ष से बाईस वर्ष तक के लिए और चौथा है छः वर्ष से अठारह वर्ष तक के लिए। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। अगर नॉर्मल बच्चों के लिए पूछा होता तो सिक्स, सिक्स टू फोर्टीन हो जाता, लेकिन चूंकि यहाँ दिव्यांग बच्चों के लिए पूछा गया है इसलिए सिक्स टू एटीन हो जाएगा। नेक्स्ट है, विविध अधिगमकर्ताओं के लिए सुगम्य स्वरूपों में शिक्षण अधिगम सामग्रियां प्रदान करने का तात्पर्य डैश से है। पहला ऑप्शन है शिक्षण व्यावसायिकता को सार्वभौमिक संहिता, दूसरा है शिक्षण के सार्वभौमिक मानववादी दृष्टिकोण, तीसरा है अधिगम की सार्वभौमिक संरचना और चौथा है सार्वभौमिक समावेशी शिक्षा के नैतिक विचार। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, अधिगम की सार्वभौमिक संरचना। नेक्स्ट है, स्व जागरूकता एवं संज्ञानात्मक क्षमताओं का नियंत्रण जैसे योजना बनाना, समीक्षा करना और संशोधन करना इत्यादि डैश में अंतर्निहित है। पहला ऑप्शन है संज्ञान बोध, दूसरा है संज्ञान, तीसरा है समायोजन और चौथा है केंद्रीकरण। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन संज्ञान बोध। नेक्स्ट है, जब बच्चे प्राप्त की गई सूचनाओं की व्याख्या करने के लिए अपने अनुभवों के आधार पर सोचते हैं तो उसे डैश कहा जाता है। पहला ऑप्शन है सृजनात्मक सोच, दूसरा है अमूर्त सोच, तीसरा है मूर्त सोच और चौथा है प्रतिक्रियावादी सोच। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री मूर्त सोच। नेक्स्ट है, अधिगमकर्ताओं को व्यक्तिगत क्षमता के आधार पर उनकी कठिनाइयों के विभिन्न स्तरों को ध्यान में रखते हुए पढ़ाने की विधि को डैश कहा जाता है। पहला ऑप्शन है चयनित अनुदेशन, दूसरा है सटीक शिक्षण, तीसरा है त्रुटिहीन अनुदेशन और चौथा है विभेदी अनुदेशन। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है, प्रतिपालन अधिगम का एक विशिष्ट चरण है जो अधिगम के डैश चरण का पूर्ववर्ती है। पहला ऑप्शन है अभिप्रेरण, दूसरा है आत्मनिर्भरता, तीसरा है सामान्यीकरण और चौथा है अधिग्रहण। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री सामान्यीकरण। नेक्स्ट है, जजोंक का यह मानना है कि संज्ञान और भाव डैश होते हैं। पहला ऑप्शन है स्वतंत्र, दूसरा है अंतर्संबंधित, तीसरा है एकीकृत और चौथा है अन्योन्याश्रित। तो क्वेश्चन नंबर एटीन का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन स्वतंत्र। नेक्स्ट है, पहले से सीखे हुए कार्यों में सुधार लाने के लिए शिक्षक बच्चों को प्रदर्शन देकर सिखा रहा है, वह शिक्षण की डैश विधि का प्रयोग कर रहा है। पहला ऑप्शन है अवलोकन, दूसरा है संशोधन, तीसरा है प्रतिरूपण और चौथा है अनुकरण। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री प्रतिरूपण। नेक्स्ट है, मैन और जैनिस के अनुसार निर्णय लेने वाले बच्चे समस्या का विश्लेषण करते हैं, विकल्पों की सूची बनाते हैं और इसके फायदे और नुकसान के प्रत्येक पहलू पर विचार करते हैं। उसका व्यवहार प्रस्तुत करता है। पहला ऑप्शन है सतर्क, दूसरा है निवर्तमान, तीसरा है निरंकुश और चौथा है चौकस। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन सतर्क। नेक्स्ट है, एक समस्या सुधारक बच्चा डैश विचार के आधार पर कथनों की सच्चाई या संभावना का मूल्यांकन करता है। पहला ऑप्शन है सौंदर्य बोध, दूसरा है अमूर्त, तीसरा है तार्किक और चौथा है सृजनात्मक। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री तार्किक।
नेक्स्ट है, जिस दिए गए कार्य को करते समय बच्चे स्वयं आनंद लेते हुए अनुभव प्राप्त करते हैं उसे डैश कहा जाता है। पहला ऑप्शन है उपभोक्ता प्रकार का कार्य, दूसरा है निर्माणात्मक प्रकार का कार्य, तीसरा है समस्यात्मक प्रकार का कार्य और चौथा है ड्रिल और अभ्यास कार्य। तो क्वेश्चन नंबर 22 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन उपभोक्ता प्रकार का कार्य। नेक्स्ट है, बहुसंवेदी शिक्षण अधिगम की प्रविधि में अधिगम संवर्धन हेतु दृश्य, श्रव्य, स्पर्श और डैश संवेदनाओं का एक साथ प्रयोग किया जाता है। पहला ऑप्शन है कर्णकोटर, दूसरा है प्रत्यक्षीकरण, तीसरा है अवलोकन और चौथा है गतिबोधक। तो क्वेश्चन नंबर 23 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर गतिबोधक। नेक्स्ट है, शरीर के केंद्रीय भाग से परिधियों या अग्रांगों की ओर का विकास दर्शाता है। पहला ऑप्शन है विकेंद्रीकृत विकास के सिद्धांतों को, दूसरा है मध्य बाह्य विकास के सिद्धांतों को, तीसरा है सोपानीय विकास के सिद्धांतों को और चौथा है विकिरणीय विकास के सिद्धांतों को। तो क्वेश्चन नंबर 24 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू मध्य बाह्य विकास के सिद्धांतों को। नेक्स्ट है, स्कूल बच्चों के समाजीकरण की एक ऐसी संस्था है जहां पहला ऑप्शन है प्रमुख स्थान स्कूल की दिनचर्या का होता है, दूसरा ऑप्शन है प्रमुख स्थान स्कूल की गतिविधियों का होता है, तीसरा है प्रमुख स्थान स्कूल के बच्चों का होता है और चौथा है प्रमुख स्थान स्कूली बच्चों का होता है। तो क्वेश्चन नंबर 25 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, सॉरी यहाँ शिक्षक होता। नेक्स्ट है, जब आप एक शिक्षक समूह से जुड़ जाते हैं और अपने समूह के अन्य लोगों की तरह ही पोशाक धारण करने लगते हैं तो आप प्रदर्शन कर रहे होते हैं। पहला ऑप्शन है समूह आज्ञाकारिता का, दूसरा है समूह निर्देश अनुपालन का, तीसरा है समूह की अनुरूपता का और चौथा है समूह की पहचान का। तो क्वेश्चन नंबर 26 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री समूह की अनुरूपता का। नेक्स्ट है, किसी वस्तु के अस्थायित्व की अवधारणा पियाजे के विकास के डैश चरण में प्राप्त हो जाती है। पहला ऑप्शन है पूर्व परिचालन, दूसरा है मूर्त परिचालन, तीसरा है औपचारिक परिचालन और चौथा है संवेदी गामक। तो क्वेश्चन नंबर 27 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर संवेदी गामक। नेक्स्ट है, व्यक्तिगत शिक्षा कार्यक्रम की योजना डैश के संदर्भ में बनाई जाती है। पहला ऑप्शन है बाल केंद्रित शिक्षा कार्यक्रम, दूसरा है मुक्त विद्यालय शिक्षा कार्यक्रम, तीसरा है ई अधिगम शिक्षा कार्यक्रम और चौथा है विशेष शिक्षा कार्यक्रम। तो क्वेश्चन नंबर 28 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन बाल केंद्रित शिक्षा कार्यक्रम। नेक्स्ट है, डैश महीने की आयु के बीच अधिकांश बच्चे शब्दों को मिलाकर छोटे छोटे वाक्यों में बोलना शुरू कर देते हैं। पहला ऑप्शन है 18 से 24, दूसरा है 24 से 30, तीसरा है 30 से 36 और चौथा है 12 से 18। तो क्वेश्चन नंबर 29 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन 18 से 24। नेक्स्ट है, बुद्धि लब्धि या आईक्यू की अवधारणा दी गई थी। पहला ऑप्शन है बिने के द्वारा, दूसरा है स्टर्न के द्वारा, तीसरा है टर्मन के द्वारा और चौथा है गैल्टन के द्वारा। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू स्टर्न के द्वारा। सेशन को कंटिन्यू रखते हैं सोशल साइंस के क्वेश्चन से, लेकिन जिनका सोशल साइंस नहीं साइंस है वो वीडियो को स्किप करके आगे हिंदी पेडागोजी के जो मैंने क्वेश्चन कराए हैं वो देख सकते हैं। सोशल साइंस का जो क्वेश्चन नंबर थर्टी फर्स्ट है वो है स्थल का एक सकरा भाग जो दो बड़े स्थलीय भागों को एक दूसरे से जोड़ता है उसे क्या कहते हैं? पहला ऑप्शन है स्थल संधि, दूसरा है द्वीप, तीसरा है खाड़ी और चौथा है जल संधि। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन स्थल संधि। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा महाद्वीप आकार में सबसे छोटा है? पहला ऑप्शन है दक्षिण अमेरिका, दूसरा है अफ्रीका, तीसरा है यूरोप और चौथा है ऑस्ट्रेलिया। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट है, उच्च प्राथमिक स्तर पर सामाजिक विज्ञान में शामिल है। पहला ऑप्शन है इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र। दूसरा है इतिहास, भूगोल, राजनीतिक विज्ञान, अर्थशास्त्र। तीसरा है इतिहास, भूगोल, राजनीतिक विज्ञान, समाजशास्त्र और चौथा है इतिहास, भूगोल, राजनीतिक विज्ञान और मनोविज्ञान। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। नेक्स्ट है, आगमनात्मक अधिगम निम्नलिखित में से किस विद्या का विरोधाभासी है? पहला ऑप्शन है संरचनात्मक प्रशिक्षण, दूसरा है अनुकरण, तीसरा है निपुणात्मक अधिगम और चौथा है व्याख्यानात्मक शिक्षण। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर व्याख्यानात्मक शिक्षण। नेक्स्ट है, दिए गए कथनों ए और बी को पढ़िए और सही उत्तर का चयन कीजिए। पहला कथन है, आलोचनात्मक सोच धारणाओं के निर्माण तथा विचारों के अनुप्रयोग और विस्तार को बढ़ावा देती है। दूसरा कथन है, यह दूसरों के तर्कों और विश्वासों को समझने और मूल्यांकन करने में मदद नहीं करती। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, ए सत्य है और बी असत्य है। नेक्स्ट है, अनुभवजन्य साक्ष्य क्या है? पहला ऑप्शन है अनुसंधान के लिए एक संख्यात्मक दृष्टिकोण, दूसरा है मैट्रिक इकाइयों के मापे गए आंकड़ों, तीसरा है आंकड़ों के संग्रह के विश्वसनीय तरीकों का उपयोग कर एकत्रित आंकड़े और तीसरा है इंद्रियों के माध्यम से वास्तविक दुनिया में एकत्रित आंकड़े। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है, भौतिक विशेषताओं के मॉडल प्रतिक्रिया प्रतिकृतियां डैश शिक्षण के लिए सबसे अधिक उपयुक्त है। पहला ऑप्शन है अर्थशास्त्र, दूसरा है भूगोल, तीसरा है राजनीतिक विज्ञान और चौथा है इतिहास। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू भूगोल।
क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, स्थानीय समाचार पत्र के मौसम की जानकारी का संग्रह किस प्रकार का स्रोत है? पहला ऑप्शन है प्राथमिक, दूसरा है द्वितीयक, तीसरा है तृतीयक और चौथा है प्राथमिक और तृतीयक दोनों। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू द्वितीयक। नेक्स्ट है, सीखने की अक्षमता वाले शिक्षार्थी किस प्रकार की कक्षा में अन्य छात्रों के साथ सीखते हैं? पहला ऑप्शन है विशेष, दूसरा है समावेशी, तीसरा है आधुनिक और चौथा है अनन्य। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू समावेशी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, निम्नलिखित सिद्धांत किसने दिया है? सभी बच्चे विकास के समान अनुक्रम से गुजरते हैं लेकिन विभिन्न दरों से, इसलिए शिक्षक को पूरी तरह से कक्षा के लिए नहीं बल्कि व्यक्तिगत बच्चों और छोटे समूह के लिए गतिविधियों की योजना बनानी चाहिए। पहला ऑप्शन है डी परसेल, दूसरा है जे एच बेल, तीसरा है जे पियाजे और चौथा है सी एल ऑगडेन। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री जीन पियाजे। नेक्स्ट है, कक्षा में सहकारी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए एक शिक्षक को चाहिए। पहला ऑप्शन है उन्हें व्यक्तिगत परियोजनाएं दें, दूसरा है काम के लिए कक्षा को छोटे समूहों में विभाजित करें, तीसरा है परियोजना को करने के लिए उन्हें विभिन्न स्रोत प्रदान करें और चौथा है छात्रों को बहस और चर्चाओं में लगाएं। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, छात्रों को बहस और चर्चाओं में लगाएं। नेक्स्ट है, एक आत्मनिर्देशित आत्म अनुशासित सोच जो एक उचित तरीके से गुणवत्ता के उच्चतम स्तर पर तर्क करने का प्रयास करती है उसे कहते हैं। पहला ऑप्शन है जटिल सोच, दूसरा है बुद्धिमान सोच, तीसरा है अमूर्त सोच और चौथा है आलोचनात्मक सोच। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर आलोचनात्मक सोच। नेक्स्ट है, अजंता गुफा चित्रों में इस्तेमाल किए गए रंग निम्नलिखित में से किस सामग्री से प्राप्त किए गए हैं? पहला ऑप्शन है ग्रेफाइट, दूसरा है पौधे और खनिज, तीसरा है स्लेट और चौथा है पशु अंगों के अवशेष। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू पौधे और खनिज। नेक्स्ट है, सबसे पुरानी पांडुलिपियां डैश पर लिखी गई थी। पहला ऑप्शन है पत्थरों, दूसरा है कागज, तीसरा है लकड़ी और चौथा है तारपत्रों। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर तारपत्रों। नेक्स्ट है, मानव इतिहास में निम्नलिखित में से कौन सी अवधि सबसे लंबी है? पहला ऑप्शन है मध्यपाषाण काल, दूसरा है नवपाषाण काल, तीसरा है महापाषाण काल और चौथा है पूरा पाषाण काल। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर पूरा पाषाण काल। नेक्स्ट है, नीचे दिए गए कथनों ए और बी को पढ़िए और सही उत्तर का चयन कीजिए। ए है मेहरगढ़ पाकिस्तान के बोलन दर्रे के पास एक उपजाऊ मैदान में स्थित है। बी यहाँ खेती और पशुपालन के साक्ष्य पाए जाते हैं। तो पहला ऑप्शन है ए असत्य है और बी सत्य है, दूसरा है ए और बी दोनों असत्य है, तीसरा है ए और बी दोनों सत्य है और चौथा है ए सत्य है और बी असत्य है। तो क्वेश्चन नंबर 46 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, ए और बी दोनों सत्य है। नेक्स्ट है, भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किस एक राज्य में हड़प्पा के नगर सबसे बड़ी संख्या में मिले हैं? पहला ऑप्शन है हरियाणा, दूसरा है गुजरात, तीसरा है जम्मू और कश्मीर और चौथा है पंजाब। तो क्वेश्चन नंबर 47 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू गुजरात। नेक्स्ट है, ऋग्वेद मूल रूप से निम्नलिखित में से किस भाषा में रची गई है गई थी? पहला ऑप्शन है पाली, दूसरा है संस्कृत, तीसरा है प्राकृत और चौथा है ब्राह्मी। तो क्वेश्चन नंबर 48 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू संस्कृत। नेक्स्ट है, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में मग, मगध महाजनपद के पहले शासक थे। पहला ऑप्शन है प्रसेनजित, दूसरा है बिंबिसार, तीसरा है अजातशत्रु और चौथा है महावीर। तो क्वेश्चन नंबर 49 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू बिंबिसार। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध धर्म के त्रिरत्नों में से नहीं है? पहला ऑप्शन है धम्म, दूसरा है अहिंसा, तीसरा है संघ और चौथा है बुद्ध। तो क्वेश्चन नंबर 50 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू अहिंसा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन राज्यसभा सदस्यों का चुनाव करता है? पहला ऑप्शन है संसदीय निर्वाचन क्षेत्रों के मतदाता, दूसरा है लोकसभा सदस्य, तीसरा है विधानसभा के सदस्य विधायक और चौथा है विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों के मतदाता। तो क्वेश्चन नंबर 51 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट है, भारत द्वारा निम्नलिखित में से किस शासन प्रणाली को अपनाया गया था? पहला ऑप्शन है राष्ट्र राष्ट्रपति और संघीय, दूसरा है राष्ट्रपति और एकात्मक, तीसरा है संसदीय और संघीय और चौथा है संसदीय और एकात्मक। तो क्वेश्चन नंबर 52 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, संसदीय और संघीय। नेक्स्ट है, अनुसूचित जातियों के लिए कितने संसदीय निर्वाचन क्षेत्र आरक्षित है? पहला ऑप्शन है 84, दूसरा है 47, तीसरा है 74 और चौथा है 48। तो क्वेश्चन नंबर 53 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 184। नेक्स्ट है, भारत में अस्पृश्यता प्रथा के कारण निम्नलिखित में से किस मौलिक अधिकार का उल्लंघन किया जाता है? पहला ऑप्शन है स्वतंत्रता का अधिकार, दूसरा है शोषण के विरुद्ध अधिकार, तीसरा है संवैधानिक उपचारों का अधिकार और चौथा है समानता का अधिकार। तो क्वेश्चन नंबर 54 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 समानता का अधिकार। नेक्स्ट है, भारत के संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? पहला ऑप्शन है शोषण के विरुद्ध अधिकार, दूसरा है धर्म की आज़ादी का अधिकार, तीसरा है संपत्ति का अधिकार और चौथा है शिक्षा का अधिकार। तो क्वेश्चन नंबर 55 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री संपत्ति का अधिकार। नेक्स्ट है, अस्पृश्यता डैश के आधार पर भेदभाव को संदर्भित करती है। पहला ऑप्शन है लिंग, दूसरा है जाति, तीसरा है वंश और चौथा है शारीरिक विकलांगता। तो क्वेश्चन नंबर 56 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू जाति। नेक्स्ट है, मुख्यमंत्री को कौन नियुक्त करता है? पहला ऑप्शन है प्रधानमंत्री, दूसरा है राज्यपाल, तीसरा है उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश और चौथा है राष्ट्रपति। तो क्वेश्चन नंबर 57 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू राज्यपाल। नेक्स्ट है, राज्यपाल को कौन नियुक्त करता है? पहला ऑप्शन है मुख्यमंत्री, दूसरा है भारत के मुख्य न्यायाधीश, तीसरा है राष्ट्रपति और चौथा है प्रधानमंत्री। तो क्वेश्चन नंबर 58 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री राष्ट्रपति। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री का चुनाव कौन करता है? पहला ऑप्शन है मुख्यमंत्री, दूसरा है सांसद, तीसरा है सांसद और विधायक और चौथा है मंत्रियों की परिषद। तो क्वेश्चन नंबर 59 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू सांसद। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसको भारत का पहला नागरिक कहा जाता है? पहला ऑप्शन है गृह मंत्री, दूसरा है राष्ट्रपति, तीसरा है प्रधानमंत्री और चौथा है भारत के मुख्य न्यायाधीश। तो क्वेश्चन नंबर 60 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू राष्ट्रपति। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसको भारत में राज्य का पहला नागरिक कहा जाता है? पहला ऑप्शन है गृह मंत्री, दूसरा है राज्यपाल, तीसरा है मुख्यमंत्री और चौथा है मुख्य न्यायाधीश, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। तो क्वेश्चन नंबर 61 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू राज्यपाल। 62 वर्तमान लोकसभा 2014 के बाद है। पहला ऑप्शन है चौदहवीं, दूसरा है पंद्रहवीं, तीसरा है सोलहवीं और चौथा है तेरहवीं। तो क्वेश्चन नंबर 62 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री सोलहवीं। नेक्स्ट है, भारत का वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? पहला ऑप्शन है प्रतिभा पाटिल, दूसरा है एम वेंकैया नायडू, तीसरा है रामनाथ कोविंद और चौथा है नरेंद्र मोदी। तो क्वेश्चन नंबर 63 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री रामनाथ कोविंद। नेक्स्ट है, भारत के संविधान में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख नहीं किया गया है? पहला ऑप्शन है सरकार का ढांचा, दूसरा है राजनीतिक दलों के नाम, तीसरा है नागरिकों के अधिकार और चौथा है राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के नाम। तो क्वेश्चन नंबर 64 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू राजनीतिक दलों के नाम। नेक्स्ट है, राज्यसभा में सदस्यों को कौन नामांकित करता है? पहला ऑप्शन है उपराष्ट्रपति, दूसरा है प्रधानमंत्री, तीसरा है सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश और चौथा है राष्ट्रपति। तो क्वेश्चन नंबर 65 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 राष्ट्रपति। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भारत की संविधान सभा का अध्यक्ष था? पहला ऑप्शन है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, दूसरा है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, तीसरा है जवाहरलाल नेहरू और चौथा है चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। तो क्वेश्चन नंबर 66 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। चूंकि यहाँ पे डायरेक्टली पूछ लिया था कि अध्यक्ष कौन है, कभी-कभी घुमा के पूछ लेता है कि अस्थायी अध्यक्ष कौन थे और फिर अस्थायी अध्यक्ष कौन थे, यानी कि फिर अध्यक्ष कौन थे, ठीक है। तो अस्थायी अगर पूछ लेता है तो सच्चिदानंद सिन्हा थे, और अस्थायी पूछता है या फिर नॉर्मल सा पूछता है तो राजेंद्र प्रसाद। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भारत का एकमात्र भारतीय गवर्नर जनरल था? पहला ऑप्शन है बी पट्टभी सीतारमैया, दूसरा है टी टी कृष्णमाचारी, तीसरा है सी राजगोपालचारी और चौथा है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। तो क्वेश्चन नंबर 67 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3। नेक्स्ट है, भारत का संविधान कब अपनाया गया था? पहला ऑप्शन है 26 नवंबर 1947, दूसरा है 26 नवंबर 1949, तीसरा है 26 जनवरी 1950 और चौथा है 15 अगस्त 1947। तो क्वेश्चन नंबर 68 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने भारत की रियासतों को एकीकृत करने में निर्णायक भूमिका निभाई थी? पहला ऑप्शन है सरदार वल्लभ भाई पटेल, दूसरा है डॉक्टर बी आर अंबेडकर, तीसरा है सी राजगोपालचारी और चौथा है जवाहरलाल नेहरू। तो क्वेश्चन नंबर 69 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1 सरदार वल्लभ भाई पटेल। 70, निम्नलिखित में से कौन भारत के संविधान की समवर्ती सूची के मामलों में कार्य करता है? पहला ऑप्शन है राज्य सरकारें और स्थानीय सरकारी निकाय, दूसरा है केंद्र शासित प्रदेश, तीसरा है सर-, स्थानीय सरकारी निकाय और चौथा है केंद्र सरकार और राज्य सरकारें। तो क्वेश्चन नंबर 70 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भारत की संविधान सभा में मसौदा समिति के अध्यक्ष थे? पहला ऑप्शन है डॉक्टर बी आर अंबेडकर, दूसरा है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, तीसरा है जवाहरलाल नेहरू और चौथा है सी राजगोपालचारी। तो क्वेश्चन नंबर 71 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1। नेक्स्ट है, अठारहवीं सदी में किसके नेतृत्व में बंगाल धीरे धीरे मुगल नियंत्रण से अलग हो गया? पहला ऑप्शन है नादिर शाह, दूसरा है अली वर्दी खान, तीसरा है बुरहानुल मुल्क और चौथा है मुर्शिद कुली खान। तो क्वेश्चन नंबर 72 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 मुर्शिद कुली खान। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल ने फैसला किया कि बहादुर शाह जफर आखिरी मुगल सम्राट होंगे और उनकी मृत्यु के बाद किसी भी वंशज को शासक के रूप में पहचाना नहीं जाएगा? पहला ऑप्शन है विलियम बेंटिक, दूसरा है लॉर्ड कैनिंग, तीसरा है लॉर्ड कॉर्नवालिस और चौथा है लॉर्ड डलहौजी। तो क्वेश्चन नंबर 73 का करेक्ट आंसर हो जाएगा option 2 Lord Canning. Next है, किस गवर्नर जनरल ने घोषित किया कि अवध पर गलत तरीके से शासन किया जा रहा था और उचित प्रशासन सुनिश्चित करने के लिए ब्रिटिश शासन की आवश्यकता थी? पहला ऑप्शन है लॉर्ड कैनिंग, दूसरा है लॉर्ड डलहौजी, तीसरा है लॉर्ड माउंटबेटन और चौथा है लॉर्ड रिपन। तो क्वेश्चन नंबर 74 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 लॉर्ड डलहौजी। 75, कानपुर के किस शासक ने खुद को पेशवा कहा? पहला ऑप्शन है बाजीराव प्रथम, दूसरा है बाजीराव द्वितीय, तीसरा है बहादुर शाह जफर और चौथा है नाना साहेब। तो क्वेश्चन नंबर 75 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 नाना साहब। नेक्स्ट है, कारखाने के विषय में पढ़ाने के लिए सबसे उपयोगी विधि होगी। पहला ऑप्शन है किसी विशेषज्ञ को निमंत्रित करना, दूसरा है किसी औद्योगिक कारखाने की यात्रा आयोजित करना, तीसरा है एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म दिखाना और चौथा है कहानी सुनाना। तो क्वेश्चन नंबर 76 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 किसी औद्योगिक कारखाने की यात्रा आयोजित करना। नेक्स्ट है, एरोसेट से क्या अभिप्राय है? पहला ऑप्शन है सौरमंडल में खोजा गया एक ग्रह, दूसरा एक क्षुद्र ग्रह जो मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच पाया जाता है, तीसरा है एक मानव निर्मित भारतीय उपग्रह और चौथा है रॉकेट जिसका उपयोग मानव निर्मित उपग्रहों को सूर्य की कक्षा में स्थापित करने के लिए किया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर 77 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 एक मानव निर्मित भारतीय उपग्रह। नेक्स्ट है, पंचवाणी और बीजक में निम्नलिखित में से किस महान हस्ती के छंद और विचारों को संरक्षित किया गया है? पहला ऑप्शन है कबीर, दूसरा है गुरु नानक, तीसरा है रविदास और चौथा है मीराबाई। तो क्वेश्चन नंबर 78 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1 कबीर। नेक्स्ट है, एलोरा की गुफा का भित्ति चित्र जिसमें विष्णु को नरसिंह अर्थात पुरुष सिंह के रूप में दिखाया गया है किस काल की कृति है? पहला ऑप्शन है राष्ट्रकूट काल, दूसरा है चालुक्य काल, तीसरा है गुप्त काल और चौथा है गुर्जर प्रतिहार काल। तो क्वेश्चन नंबर 79 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1 राष्ट्रकूट काल।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा संगठन उपनिषद में आस्था रखता है? पहला ऑप्शन है रामकृष्ण मिशन, दूसरा है सत्यशोधक समाज, तीसरा है सेवा समाज और चौथा है ब्रह्म समाज। तो क्वेश्चन नंबर 80 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर ब्रह्म समाज। कभी कभी एग्जाम में ये पूछ लेता है कि उपनिषद का मतलब क्या है, ठीक है, तो उपनिषद का मतलब होता है गुरु के समीप जाके बैठना। कई बार एग्जाम में आ चुका है, इसलिए मैंने ये भी बोल दिया आप लोगों को। नेक्स्ट है, बात दिग्दर्शी का प्रयोग क्या मापने के लिए किया जाता है? पहला ऑप्शन है वायु दाब, दूसरा है वायु दिशा, तीसरा है वायु तापमान और चौथा है वायु वेग। तो क्वेश्चन नंबर 81 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू वायु दिशा। नेक्स्ट है, वायुमंडल की निम्नलिखित में से कौन सी परत रेडियो तरंगों के संचालन में मदद करती है? पहला ऑप्शन है मध्यमंडल, दूसरा है बाह्य वायुमंडल, तीसरा है बहिर्मंडल और चौथा समताप मंडल। तो क्वेश्चन नंबर 82 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। नेक्स्ट है, पृथ्वी की विभिन्न परतों को क्रम में आंतरिक से बाह्यतम तक पहचानिए। पहला ऑप्शन है मेंटल पर्पटी बाहरी क्रोट आंतरिक क्रोट, दूसरा है आंतरिक क्रोट बाहरी क्रोट पर्पटी मेंटल, तीसरा है आंतरिक क्रोट बाहरी क्रोट मेंटल पर्पटी और चौथा है पर्पटी मेंटल बाहरी कोट आंतरिक कोट। तो क्वेश्चन नंबर 83 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री। पेपर में काफ़ी बातों का ध्यान रखना पड़ता है, जैसे कि यहाँ पे क्या पूछा है क्वेश्चन, आंतरिक से बाहरतम की तरफ पहचानिए, ठीक है। कभी-कभी होता है कि हम फास्ट फास्ट करने के चक्कर में करते हैं बाहर से अंदर की ओर, वो तो रटा रखा होता है सबने कि मेंटल क्रस्ट है, फिर मेंटल है, फिर कोड है, फास्ट फास्ट कर देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। क्वेश्चन में क्या पूछा है, आंतरिक से बाहर की ओर, ठीक है, तो अंदर से बाहर की तरफ आपको बताना है, तो ये माइंड करोगे आप लोग। नेक्स्ट है, दिए गए आरेख में सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा की स्थिति को ध्यान से देखिए और बताइए कि यह क्या दर्शाता है। पहला ऑप्शन है चंद्रग्रहण, दूसरा है वृहद ज्वार भाटा, तीसरा है लघु ज्वार भाटा और चौथा है सूर्य ग्रहण। तो क्वेश्चन नंबर 84 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री लघु ज्वार भाटा। नेक्स्ट है, जब नदी मैदान में प्रवेश करती है तो यह मुड़ जाती है और बड़े मोड़ बनाकर बहती है, जो कहलाता है। पहला ऑप्शन है बाढ़ का मैदान, दूसरा है विसर्प, तीसरा है चापझील और चौथा है तटबंध। तो क्वेश्चन नंबर 85 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू विसर्प। 86, अधिकांश दुर्गम क्षेत्रों में और आपदाओं के समय लोगों को बचाने और भोजन, जल, कपड़े एवं दवाओं को वितरित करने के लिए यातायात का कौन सा साधन बेहद उपयोगी है? पहला ऑप्शन है रेल मार्ग, दूसरा है सड़क मार्ग, तीसरा है जल मार्ग और चौथा है वायु मार्ग। तो क्वेश्चन नंबर 86 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर वायु मार्ग। नेक्स्ट है, भूगोल की वह शाखा जो विशिष्ट मानव जनसंख्या की संरचना के विषय से संबंधित है कहलाती है। पहला ऑप्शन है जैव भूगोल, दूसरा है जनसांख्यिकी, तीसरा है मानव भूगोल और चौथा है नगरीय भूगोल। तो क्वेश्चन नंबर 87 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू जनसांख्यिकी। नेक्स्ट है, अभिकथन ए दिया हुआ है, सूर्य गुजरात में अरुणाचल प्रदेश से लगभग दो घंटे बाद अस्त होता है और इसका कारण दे रखा है अरुणाचल प्रदेश गुजरात की तुलना में उच्च अक्षांश पर स्थित है। दिए गए विकल्पों में से सही का चयन कीजिए। पहला ऑप्शन है ए और आर दोनों सत्य है लेकिन आर ए को स्पष्ट नहीं करता। दूसरा है ए सत्य है और आर असत्य है। तीसरा है ए असत्य है और आर सत्य है। चौथा है ए और आर दोनों सत्य है और आर ए को स्पष्ट करता है। तो क्वेश्चन नंबर 88 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत है? पहला ऑप्शन है प्राकृतिक गैस, दूसरा है सौर ऊर्जा, तीसरा है कोयला और चौथा है ईंधन। तो क्वेश्चन नंबर 89 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू सौर ऊर्जा। नेक्स्ट है, विशेष रूप से निर्मित टैंकों और तालाबों में मछली का प्रजनन कहलाता है। पहला ऑप्शन है विटीकल्चर, दूसरा है हार्टिकल्चर, तीसरा है पीसीकल्चर और चौथा है सेरीकल्चर। तो क्वेश्चन नंबर 90 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री पीसीकल्चर। इससे रिलेटेड एक नया क्वेश्चन आता ही है, मैं सोच रही हूँ इस पर एक ट्रिक बना के आप लोगों के लिए लाऊं ताकि काफ़ी हेल्पफुल हो, क्योंकि घुमा देता है पूरा क्वेश्चन इसमें। सेशन को कंटिन्यू रखते हैं हिंदी पेडागोजी के क्वेश्चन से। क्वेश्चन नंबर 91, भाषा सभी विषयों के डैश में है। पहला ऑप्शन है अध्यायों, दूसरा है केंद्र, तीसरा है प्रारंभ और चौथा है पढ़ने। तो क्वेश्चन नंबर 91 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू केंद्र। नेक्स्ट है, कविता का एक निश्चित अर्थ होता है जिसे सभी विद्यार्थियों को पढ़ना चाहिए। इस कथन के बारे में आप मानते हो कि? पहला ऑप्शन है सभी विद्यार्थी अपने अनुभव और परिवेश में ही कविता समझते हैं। दूसरा है कवि ने कविता एक अर्थ में लिखी है जिसे हर विद्यार्थी को समझना चाहिए। तीसरा है अलग-अलग अर्थ समझने से पढ़ने की प्रक्रिया बाधित होती है। और चौथा है किसी कविता को एक निश्चित अर्थ के साथ पढ़ना चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर 92 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन।
नेक्स्ट है, आप मानते हैं कि अलग अलग तरह की पठन सामग्री पढ़ने के अवसर मिलने से पहला ऑप्शन है व्याकरण सम्मत भाषा सीखने को मिलती है, दूसरा है किताबों के बारे में जानकारी मिलती है, तीसरा है लेखकों के बारे में जानकारी मिलती है और चौथा है भाषा को विविध संदर्भों में प्रयोग करने की समझ बनती है। तो क्वेश्चन नंबर 93 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, भाषा को विविध संदर्भों में प्रयोग करने की समझ बनती है। 94 हिंदी में विज्ञान संबंधी पाठों को पढ़ाने का उद्देश्य है। पहला ऑप्शन है विज्ञान विषय को गहराई से जानना, दूसरा है विज्ञान के प्रति जिज्ञासा बढ़ाना, तीसरा है विज्ञान के संदर्भ में हिंदी भाषा प्रयोग को समझना और चौथा है विज्ञान की भाषा को समझना। तो क्वेश्चन नंबर 94 का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है लेखन क्षमता के आकलन के लिए पहला ऑप्शन है व्याकरण सम्मत भाषा को देखना होगा, दूसरा है अर्थपूर्ण वाक्यों और संदर्भों को देखना होगा, तीसरा है लिखावट की सफाई और सुंदरता को जांचना होगा और चौथा है अभिव्यक्त विचारों को जांचना होगा। तो क्वेश्चन नंबर 95 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। नेक्स्ट है हिंदी के पाठों में अन्य भाषाओं के शब्दों के होने का अर्थ है। पहला ऑप्शन है पाठ समाज के बहुभाषी स्वरूप की सहज प्रस्तुति है, दूसरा है पाठ कठिन और अस्पष्ट है, तीसरा है विद्यार्थियों को शुद्ध भाषा नहीं सिखाई जा सकती और चौथा है पाठ का लेखक हिंदी नहीं जानता। तो क्वेश्चन नंबर 96 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, पाठ समाज के बहुभाषी स्वरूप की सहज प्रस्तुति है। क्वेश्चन नंबर 97, आपकी दृष्टि में अभ्यास। पहला ऑप्शन है बच्चों को तार्किक बनाते हैं, दूसरा है बच्चों को भाषा के बारे में बताते हैं, तीसरा है बच्चों को उत्तर देना सिखाते हैं और चौथा है पाठ को समझने में मदद करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 97 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, पाठ को समझने में मदद करते हैं। नेक्स्ट है उच्च प्राथमिक स्तर की पाठ्य सामग्री में अनुवाद सामग्री रखने का उद्देश्य है। पहला ऑप्शन है प्रचुर हिंदी साहित्य का न होना, दूसरा है अन्य भाषाओं के साहित्य को हिंदी में पढ़ने के अवसर देना, तीसरा है पूरे देश को पढ़ने के अवसर देना और चौथा है बहुत सी सामग्री से परिचय कराना। तो क्वेश्चन नंबर 98 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, अन्य भाषाओं के साहित्य को हिंदी में पढ़ने के अवसर देना। नेक्स्ट है यदि आपकी कक्षा में दृष्टिबाधित बच्चे हैं तो आप, पहला ऑप्शन है उन्हें पढ़ने के उपयुक्त साधन देंगे, दूसरा है उन्हें सभी बच्चों से अलग गतिविधि देंगे, तीसरा है उनसे कम गतिविधियां करवाएंगे और चौथा है उन्हें विशेष सहानुभूति से पढ़ाएंगे। तो क्वेश्चन नंबर 99 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन।
हंड्रेड, पढ़ना सीखने के लिए आवश्यक है कि पहला ऑप्शन है घर की भाषा सुनने बोलने को मिले, दूसरा है लक्ष्य भाषा की अर्थपूर्ण और रोचक सामग्री सुनने पढ़ने को मिले, तीसरा है चार्ट अधिक से अधिक कक्षा में लगाया जाए और चौथा है केवल लक्ष्य भाषा सुनने का माहौल हो। तो हंड्रेड का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, लक्ष्य भाषा की अर्थपूर्ण और रोचक सामग्री सुनने पढ़ने को मिले। वन हंड्रेड एंड वन, भाषा केवल अभिव्यक्ति का माध्यम ही नहीं बल्कि स्वयं से डैश का माध्यम है। पहला ऑप्शन है पढ़ने, दूसरा है बातचीत, तीसरा है सुनने और चौथा है लिखने। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। नेक्स्ट है, लड़के होकर रोते हो, यह कथन पहला ऑप्शन है बच्चों को भाषा को अध्यापकों की दृष्टि से पढ़ने को बाध्य होता है, दूसरा है भाषा को जेंडर की दृष्टि से पढ़ने को बाध्य करता है, तीसरा है भाषा को व्याकरण की दृष्टि से पढ़ने को बाध्य करता है और चौथा है भाषा को बच्चों की दृष्टि से पढ़ने को बाध्य करता है। तो 102 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, भाषा को जेंडर की दृष्टि से पढ़ने को बाध्य करता है, क्योंकि बोल रहा है कि लड़की होकर रोते हो, मतलब रोने का सारा काम सिर्फ लड़कियों का है। नेक्स्ट है, कहानी के संदर्भ में कौन सा कथन उपयुक्त लगता है? पहला ऑप्शन है कहानी में शुरुआत होना आवश्यक है, दूसरा है कहानी में शुद्ध भाषा होना आवश्यक है, तीसरा है कहानी में कथानक का होना आवश्यक है और चौथा है कहानी में संवाद का होना आवश्यक है। तो क्वेश्चन नंबर 103 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, कहानी में कथानक का होना आवश्यक है। 104, एक भाषा के अध्यापक को बच्चों में पहला ऑप्शन है अलंकारिक भाषा प्रयोग की समझ विकसित करने पर बल देना चाहिए, दूसरा है विविध संदर्भों में भाषा प्रयोग की क्षमता विकसित करने पर बल देना चाहिए, तीसरा है शुद्ध भाषा प्रयोग की क्षमता विकसित करने पर बल देना चाहिए और चौथा है भाषा सिद्धांतों की समझ विकसित करने पर बल देना चाहिए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, विविध संदर्भों में भाषा प्रयोगों की क्षमता विकसित करने पर बल देना चाहिए। नेक्स्ट है, कोई भी भाषा किसी भी लिपि में लिखी जा सकती है, इस कथन पर आपकी राय है कि पहला ऑप्शन है यह बहुत हद तक संभव है, दूसरा है हर भाषा की अपनी लिपि होती है, तीसरा है भाषा और लिपि के बीच एक सीधा संबंध है और चौथा यह बिल्कुल संभव नहीं। तो 105 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, यह काफी हद तक संभव है। क्वेश्चन नंबर 121, आकलन का प्रयोग डैश के लिए होना चाहिए। पहला ऑप्शन है कितना सीखा को आंकने, दूसरा है परस्पर तुलना, तीसरा है भाषा की जानकारी और चौथा है सीखने में मदद। तो क्वेश्चन नंबर 121 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है, दृश्य श्रव्य सामग्री का प्रयोग तब उपयोगी होता है जब बच्चे, पहला ऑप्शन है उस पर अपनी बौद्धिक प्रतिक्रिया दे सके, दूसरा है उसकी भाषा का अनुकरण कर सके, तीसरा है उसके बनने की प्रक्रिया को बता सके और चौथा है उसे बहुत सरलता से समझ सके। तो क्वेश्चन नंबर 122 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन।
नेक्स्ट है, उच्च प्राथमिक स्तर पर विभिन्न उद्देश्यों के लिए किए जाने वाले लेखन कार्य में सबसे महत्वपूर्ण है। पहला ऑप्शन है आपदा प्रबंधन पर स्लोगन लिखना, दूसरा है अधूरी कहानी का अंत लिखना, तीसरा है डायरी लिखना और चौथा है जल संरक्षण का विज्ञापन बनाना। तो क्वेश्चन नंबर 123 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, डायरी लिखना। 124, उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा के आकलन का सबसे कमजोर बिंदु है। पहला ऑप्शन है लेखन में तार्किकता का समावेश, दूसरा है भाषा का सृजनात्मक प्रयोग, तीसरा है संस्कृतनिष्ठ शब्दावली का प्रयोग और चौथा है लिखने में नए शब्द इस्तेमाल करना। तो क्वेश्चन नंबर 124 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, संस्कृतनिष्ठ शब्दावली का प्रयोग। नेक्स्ट है भाषा और लिपि के बीच पहला ऑप्शन है कोई संबंध, कोई निश्चित संबंध नहीं होता, दूसरा एक तार्किक संबंध होता है, तीसरा है कोई संबंध होता ही नहीं है और चौथा है एक निश्चित संबंध होता है। तो क्वेश्चन नंबर 125 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन। 126, उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा का आकलन करते समय आप सर्वाधिक बल किस पर दोगे? पहला ऑप्शन है मौखिक परीक्षा, दूसरा है पोर्टफोलियो, तीसरा है जांच सूची और चौथा है लिखित परीक्षा। तो क्वेश्चन नंबर 126 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, पोर्टफोलियो। 127, बहुभाषी कक्षा में बच्चों की भाषाएं, पहला ऑप्शन है संसाधन के रूप में इस्तेमाल की जा सकती हैं, दूसरा एक जटिल समस्या है जो अन्य समस्याएं पैदा करती है, तीसरा है हिंदी भाषा की कक्षाओं से बाहर ही रखनी चाहिए और चौथा है बहुत गंभीर समस्या है जिसका कोई समाधान नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर 127 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, संसाधन के रूप में इस्तेमाल की जा सकती है। नेक्स्ट है उच्च प्राथमिक स्तर पर व्याकरण पढ़ाने की आगमन पद्धति में पहला ऑप्शन है उदाहरण से नियम की ओर जाते हैं, दूसरा है नियम से उदाहरण की ओर जाते हैं, तीसरा है व्याकरण की पाठ्य पुस्तक पर केंद्रित रहते हैं और चौथा है जटिल से सरल की ओर जाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 128 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, उदाहरण से नियम की ओर जाते हैं। 129, अंतर्निहित भाषा क्षमता का संबंध डैश के साथ है। पहला ऑप्शन है पियाजे, दूसरा है स्किनर, तीसरा है वाइगोत्स्की और चौथा है चॉम्स्की। क्वेश्चन नंबर 129 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। 130, उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने सिखाने का एक उद्देश्य है। पहला ऑप्शन है साहित्य की गद्य एवं पद्य विद्याओं की रचना, दूसरा है हिंदी भाषा के समग्र इतिहास के बारे में जानना, तीसरा है भाषा की नियमबद्ध प्रकृति की पहचान और उसका विश्लेषण करना और चौथा है व्याकरण के सभी नियमों को कंठस्थ करना। तो क्वेश्चन नंबर 130 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, भाषा की नियमबद्ध प्रकृति की पहचान करना और उसका विश्लेषण करना।
131 हिंदी भाषा सीखने के संदर्भ में कक्षा आठ में पढ़ने वाले बच्चे से यह अपेक्षित है कि वह, पहला ऑप्शन है हिंदी भाषा के मुहावरों और लोकोक्तियों को जान सकें, दूसरा है विभिन्न संदर्भों में हिंदी भाषा का प्रभावी प्रयोग कर सकें, तीसरा है तत्सम प्रधान भाषा का प्रभावी प्रयोग कर सकें और चौथा है हिंदी भाषा के समस्त नियमावली को जान सके। तो क्वेश्चन नंबर 131 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, विभिन्न संदर्भों में हिंदी भाषा का प्रभावी प्रयोग कर सके। 132 हिंदी भाषा सीखने सिखाने के लिए अनिवार्य है। पहला ऑप्शन है समृद्ध भाषा परिवेश की उपलब्धता, दूसरा है हिंदी भाषा की लिखित परीक्षा, तीसरा है भाषा की दृश्य श्रव्य सामग्री की उपलब्धता और चौथा है भाषा की पाठ्य पुस्तक की उपलब्धता। तो क्वेश्चन नंबर 132 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, समृद्ध भाषा परिवेश की उपलब्धता। 133 उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा के आकलन में सबसे महत्वपूर्ण है। पहला ऑप्शन है हिंदी भाषा की बारीकियां की समझ व प्रयोग, दूसरा है हिंदी भाषा के साहित्यकारों की जानकारी, तीसरा है हिंदी भाषा की मानक बर्तनी की जानकारी और चौथा है हिंदी भाषा के व्याकरण की जानकारी। तो 133 का करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन वन। नेक्स्ट है भाषा अर्जन के संबंध में कौन सा कथन सही है? पहला ऑप्शन है यह सरल होता है, दूसरा यह कठिन होता है, तीसरा यह सीखा जाता है और चौथा यह सहज होता है। तो क्वेश्चन नंबर 134 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, यह सहज होता है। कभी कभी एग्जाम में ये पूछ देता है कि भाषा अर्जन और भाषा अध्ययन, तो भाषा अर्जन सहज होता है लेकिन भाषा अध्ययन अगर पूछ देता है तो वो प्रयासपूर्ण होता है। नेक्स्ट है उच्च प्राथमिक स्तर पर विभिन्न विषयों पर आधारित पाठों को पाठ्य पुस्तक में शामिल करने का उद्देश्य है। पहला ऑप्शन है बच्चों को विभिन्न प्रयुक्तियों से परिचित कराना, दूसरा है अन्य विषयों को सीखने में मदद करना, तीसरा है अन्य विषयों का सरलीकरण करना और चौथा है बच्चों को विभिन्न विषयों की जानकारी देना। तो क्वेश्चन नंबर 135 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का सेशन जिसमें हमने CTET December 2018 के पेपर टू को सॉल्व किया। आपको ये सेशन कैसा लगा प्लीज़ लाइक कमेंट के थ्रू जरूर बताइए। मिलते हैं हमारे नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।